एक जमाना था जब हम पिक्चरे देखती थे तो हमें उम्मीद की एक किरन नजर आती थी लेकिन आजकल कुछ ऐसी मूवीज रिलिस की जा रही हैं जिसे देखने के बाद आपकी उम्मीद तो क्या आपके बातरूम से लाइट भी गायब हो सकता है यानि कि इन मूवीज को देखने के बाद आपके जीवन में अंधकार के अलावा कुछ भी नहीं रहने वाला है जी हाँ दोस्तों आज हम इस मूवी के बारे में बात करने जा रहे हैं इस movie को देखने के बाद आप सोच रहे होंगे कि हमने ऐसा क्या गुना किया था जो हम इस movie को देखने के लिए चले गए जी हाँ दोस्तों मैं बात करने जा रहा है जिसे finally release कर दी गई है या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि इसे जवज़स्ती थीयर्टर पर थोप दिया गया है जी हाँ दोस्तों movie जब आप देख रहे होंगे तो आपके दिमाग में कुछ ऐसे ही अजीबो गरब ख्याल आने वाले होंगे तो दोस्तों समय की बरवादी ना करते हुए चलिए जानते हैं इस भद्धे movie की भद्धे story दोस्तों कहानी के शुरुआत होती है अरे यार हीरो सभी को पता है कि उसे raw की नौकली किस तरह मिली ठीक है छोड़ते हैं हम इस बात को लेकिन दोस्तों गौर जरूर कीजिए तो दोस्तों दिमाग ज्यादा खरच ना करते हुए movie की story पर focus करते हैं तो दोस्तों कहानी के शुरुआत होती है आयूस से जो कि raw agent में काम कर रहे हो लेकिन असल में ये गरबड़ी ओ क्यों करता है ये भी एक mystery ही रहने दीजिए इस movie में दूसरी तरह raw उसे निकाल देना चाहती है लेकिन raw भी मजबूर है किसकी वज़ए से ये तो हमें भी पता नहीं है अरे चपर गंजू फिर से वही सवाल लेकिन जहां तक दोस्तों हम कि raw में अगर चोटी मोर्टी भी गलती की जाती है उसे पूरी तरह से नौक्री से निकाल दिया जाता है लेकिन दोस्तों हमारे आईश के साथ ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं है क्योंकि raw इसे बार बार opportunity देते रहती है और ये बार बार कुछ ना कुछ उल्टा पुल्टा क पीछे पढ़ जाता है लेकिन एक दिन अचानक से ही एक छोटी से mission को complete करते वक्त एक छोटी सी गरबड़ी आ जाती है कि ओपर खून का इलसाम लग जाता है और situation एकदम दिवार टाइप हो जाती है तो दोस्तों कुछ ऐसी situation खड़ी हो जाती है जहां पर बाप बिटा एक के दुश्मन बन जाते हैं और लाश्ट तक इन दोनों में फिर से patch up किस तरह होता है और रुसलान अपने आपको किस तरह बेकसूर साबित करता है या फिर ये दोनों ही एक दुश्रे के दुश्मन बन जाते हैं ये सारी की सारी चीज़े जानने के लिए आपको इस movie को एक जाने वाला होगा और वही सीन आपको सबसे ज़्यादा रहत देगा मूवी में देखने लाएक और भी बहुत सारे चीज़ है फॉर एक्जामपल मूवी में आप रेंजर रोवर को देखकर बहुत ज़्यादा इंज्यादा कर सकते हैं क्योंकि complete मूवी में यही एक गारी है जो कि सबसे ज़्यादा इंट्रेस्ट देगी आपको बीच बीच में कुछ ऐसे भी दिरिश्य होने वाले होंगे जो कि आपके नैन को सुख देंगे लेकिन अवरल यह पूरी की पूरी मूवी आपको बहुत ही ज़्यादा तनाव ग्रस्ट करने वाली होगी तो दो दोस्त बात को ध्यान में रखते हुए इस मूवी को देखने के लिए अपने चरन को बढ़ाएए थियर्टर की तरफ तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आज का यह रिविव आपको पसंद आया होगा इसी तरह के इंट्रस्टिंग वीडियो के लिए फिर मिलते हैं एक नही वीडि झाल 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 झाल